नमस्कार मित्रों अभियान UPPCS में आप सभी का स्वागत है मित्रों आज हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जो हमारे पास नोर्ट्स हैं जो क्रक्स पड़े हुए हैं जो आपके लिए काफी परच्छा प्योगी हो सकते हैं तो इस सीरीज में पहला जो है आज हम शुरू कर रहे हैं इंवार्मेंट एकोलोजी का जिसमें पिछले सभी लगबग 15 से 16 वरसों का जो भी पेपर आया है किसी भी परच्छा में किसी भी PCS की परच्छा में ये UPSC में उन सारे प्रस्णों का वन लाइनर आपको मिल जाएगा ये पूरी वीडियो जो होगी टोटल मिला गए आदे घंटे से 40 मिनट की होगी लेकिन ये दो भाग में हम कर देंगे इसको तो आए देखते हैं मित्रों जो लोग नए हैं हमारे चैनल पे कृपिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान जरूर प्रेस करें जिससे कि हम जो भी वीडियो डालेंगे उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तो आए शुरू करते हैं ये हर चैप्टर से हमने तयार कर लिया है 2017 में ये नोट्स बना था हमारा ये रिवीजन के लिए डेट लिकी होती है तो आप देखेंगे परियावरण पर जीवों के परस्तिकी कारकों को कायोग परियावरण है ये कथन किसका है ये फिटिंग का है ये सारी चीजें आप वीडियो दो से तीन बार अगर देख लेंगे पोई भी इन्वार्मेंट का पेपर सॉल्व करने जा रहा है आप इसी भी परिक्षा में तो दो से तीन बार इसको देख लीजिए आपका रिवाइस हो जाएगा पूरा और मुस्किल से आपको 30-40 मिनिट लगेंगे दोनों वीडियो देखने में ये वीडियो जो होगा 20-25 मिनिट का होगा उसके बाद भी 20-25 का एक और वीडियो बना देंगे ये लगबग 40 पेज पे हमने पूरा क्रक्स लिख दिया है पचीस सो से तीन हजार प्रस्नों का ये संकलन है समय लिए जो पहले आ चुके हैं 2000 के करीब और संभावित भी प्रस्नों को इसमें लिखत दिया गया है सततवास थाई विकास नौनियत बात की अधारना है वरतमान में वन छेत्र उसे कहा जाता है जहां प्रक्रित और मानों क्रियाओं का दौरा पविवर्तन होता है कितना परसेंट? 50% परियावन निश्चयवाद के प्रिकपाद कोन थे? कारल लिटर इन्वार्मेंट होतिक, जैविकी, एवम सांस्कृतिक, तत्तों के अंता क्रियात्मक, ब्यस्थात जो अंता संबंदित होते हैं यह परिभासा जो है कम से कम 20 बार पुछी जा चुकी है विविन परिच्छाओं में यूएनों ने 2002 को सतत्विकास का अंतरास्थी वर्स गोशित किया गया है यह भी प्रसत पूछा गया है अधिनियम, परियावरान सनच्छन अधिनियम, उनने सो चिया सी यह लगवग हर साल पूछता है सतत्विकास सुचकांग 2016 अब यहीं पर अपडेट आप कर लिजेगा सस्टनेबल डेवलप्मेंट 2018 में कौन सा अस्थान था, कैसा था करेंट की जो है, 2017 तक यह है, सारे प्रस्ण जो भी उसके आगे के प्रस्ण हुए है और करेंट के जो भी है, उसके लिए हम अलग से वीजेओ बनाएंगे परियावरान अधिनियम, वन मंत्राले का स्रिजन 17 सेतंबर, 1980 यह कम से कम 20 बार पुछा जा चुगा आगे गंगा कारिय योजना, 1985 बने जीव सनच्छन अधिनियम, 1972 हरित नयाधिकरन, 2010 परियावरान को विकास के साथ जोडा गया कब चोथिप 5 येर प्लान में मानो गुगोल के जन्म दाता कौन है मनुस्से के लिए सरवाधिक उप्यूक्त टेंपरेचर क्या है 25 डिगरी सेंटिग्रेट और 60 डिगरी 60 परसेंट हुमिडिटी ये हुमिडिटी है विक्ष्व परियावरान दिवस 1973, पहला मनाया गया था 1973 में ओजोन डिप्लीशन का सरवर्थम पता लगाया किसने जो से फोर मन ने 1985 में हरीकेण द्वाराच्छातिक मापन क्या है मापक सौफिर सिम्सन सस्टनेबल डेवलप्ट्वेंट की अधाना के प्रतिपादक कौन है ब्रत लैंड तो सस्टनेबल डेवलप्ट्वेंट की अधाना के प्रतिपादक ये ब्रत लैंड में हुआ था प्रतिपादन का हुआ था ब्रत लैंड 1987 ये तीन चार बार उप्यसी में बूच चुगा गया है भारत में गैर परंपरागत उर्जा स्रोथ विभाग के अस्थापना 1982 नीरी नागपूर में है अमरेला लिजिसलेशन EPA इन्वार्मेंट प्रोटेक्शन एक्ट डिपार्टमेंट आप रिनेवबल एनरजी कब गठन हुआ था 1987 में अब ये पूरा समझ लीजिए कि 1500-200% इससे पर्यावलान से उचे गया है जो इन ही में एक पेज में आपका हो जाएगा ये सारी चीज़े याद कर लिजेगा और साइड में आप जब नोट्स बनाया करिए ये इस पेज देखिए हम छोड़े हैं आप भी छोड़ लिया करिए इसमें कोई नई इंफर्मेशन हो आप अपडेट कर दें और ओपेज पे बनाया करिए फुले पेज पे ही नोट्स बनाया करिए जिसमें आप नया पेज भी एड़ कर सकें लाइकेन अब ये इकोलोजी एंड इकोसिस्टम से है लाइकेन बनों में वन में पेडों की छालों पर उगेराते हैं हुसेन सागर कहां पर है हैदराबाद में जलकुंभी की ब्रिद्धी से नस्थ हुई है जेरोफाइट्स मरुस्थल में उगने वाले पौधे को बोलते हैं पादर ब्रिद्धी के लिए सबसे उप्युक्त कौनसी मिट्टी होती है दोमट मिट्टी होती है पौधे जल और सोसित करते हैं केसी का जल घास अस्थली पारितंत्र का उर्जा प्रियामिट सीधा होता है ये बना लिजेगा आप लोग तुद अपने नोर्च में तालाप के पारितंत्र का जीवभार पिरामिट उल्टा होता है घास अस्थली प्रियामिट सीधा होता है खाद जाल में उर्जा प्रवाक उनिडिरेक्शनल होती है ये कम से कम पांच बार लगातार पूछा गया है PCS में 2017 तक एक खाद अस्तर से दूसरे खाद अस्तर में जाने से उर्जा का हरास कितना होता है 90% 10% उर्जा ही संद्चित रहती है ये भी 3-4 बार पूछा जा चुका है पारिस्थित की पदछाप पारिस्थित की स्तूप पिरामिट की परिकल्पना सरप्रथम किस नहीं दी थी चार्ल्स एल्टन ने सूरी के प्रकास में उगने वाले पौधों को क्या करते हैं आपतोथ बिल ग्रिस्म में भारी वर्षा तथा सर्दी में कम वर्षा कहा होती है गास वन में हैलो फाइट्स लवड़ी मृदा में उगने वाले पौधे होते है मृदा परिवर्धन को मृदा जनन भी कहते हैं यह पूछा गया है द्रिट पाढ़ी वन छेत्रों की विशेषता शरद रित में भारी वह ग्रिस्म रूत में कम वर्षा मृदा परिषेदिका का संस्तर यह देख लिजेगा में बालू यतिका का आधर सन्पात कितना होता है 50-50 में आमलता कम करने के लिए दोलोमाइट व चूना पत्तर ध्यान दिएगा यह पूछा गया कई बार नाइट्रोजन योगी की करणवाला बैक्टिरिया एजेटोबैक्टर हैं घास वन में खादिस्रिंखला घास फिर हिरन फिर सेर फिर जून पारितंत्र का गतिक धिर्द है उर्जा प्रवाव खनिचक्र पारितंत्र में होती है उर्जा वो खनिजो दोनों की हानी दस परसेंट का नियम देने वाले वज्ञानिक लिन्डेमान पारितंत्र में उर्जा का प्राक्मिक श्रोथ सनलाइट होता है जयवंडल में एक ही जातिकी संख्या को क्या करते हैं जन संख्या करते हैं एक से अधिक जातियों को क्या होते हैं कम्यूनिटी संख्या एक सब्दक देने वाले यह कल प्रकास संस्लेशन के दौरान प्राशायनिक उर्जा में परिवर्थित होती है एक से दो परसेंट रचना एवंकार की द्रिश्ट से जो समदाय का वातावरन एवं एक तंत्र की भातकार करता है उसको पारितंत्र करते हैं पारितंत में शैवाल का स्थान होता है पुटपादक होता है पोशन की द्रिश्ट से अप घटक बितोप जीवी होते हैं तालाब में बड़ी मचलिया, कच्छुए, मेढग, दृती सर्णी को बोगता हैं। यह पूछा क्या प्रस्न है। जय मंडल, जल्थल, एवं बाय मंडल में कितने छेत्र विस्तित हैं। ठीक है। यह 22 से 30 किलोमीटर में ही जीवन संभव है। इंटिनोमाहिसिस फंगस को कहते हैं। पारितनत्स में अजयवी वटवी घटकों के मते कड़ी को क्या कयते हैं। जयो समयचना। अगला देखित दील मित पोसी। ओलिगोट्रोफिक जील का उधारन है सामभर जील, मित पोसी मतलब जहाल मात्रा में पोशन है, दो परिष्टी की तंतों के बीच संक्रमणों को क्या बोलते हैं, इकोटोन बोलते हैं, सस्टनेबल लाइफ की विशेष्टा क्या है, प्राज तंत की विशेष्टा है हो क्या काते हैं, होलाड, हाइग्रोमीटर आप एक्षिक आर्थता मापन के लिए, बैरोमीटर देख लिजेगा, अमीटर और अक्जनोमीटर, अमीटर वाईग धारान आपने के लिए, बैरोमीटर दबाव मापने के लिए, अक्जनेमीटर देख लिजेगा, पाइक्रोमीटर यह होता है बालुपोद्वित या बजरित थारेत में बेकार सक्त भूम में उगने वाले पोधों को कहते हैं कर्सोफाइट्स विभीन पायस की तंतकों में उत्पादक्ता का बोध पूर्जा पिरामिट से होता है सरवाधिक अस्थाई पारितंत्र कहा कहा है महासागर है 1950 में भारस सरकार अक्टूबर के पहले समवार को विष्व हैविटेट दिवस मनाती है इकोटोन टिकाउ जय समू का लाता है अंतरास्ती आमलवार्शा सूचना केंदर कहा है ओसलो में इकोलोजिकल नीके किस अंकल्पना किस ने दी थी ग्रिनेल्स ने दी थी पाईसिती संतुलन के संबंद में से संबंद नहीं है और द्योगी प्रबंदन का एपी फाइट्स यांत्रिक ओलंबन के लिए अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं कुछ पौधों की जड़े विश्च के समान पदार्थों कस्रामण करके अन्य जातियों को पौधों की ब्रिद्धी को रोकती है ये कई बार पुछा गया है एक जीव को लाभ हानी किसी को नहीं सभोजिता इसके लिए हम एक चार्ट बनाये है कमेंसलिजम जो है और अमेंसलिजम ये सारी जो चीज़े होती है वाई क्या है एक मिस्टरण है घटपांड़ी में घट के रूप में रूपांतरित होता है क्या पत्ता पाइस्थित्की तंत्र में तत्तों का चक्रन कहलाता है जियोकेमिकल साइकल कराता है ये जयोपूरासाइनिक चक्रकालाता है एक मनुसे के जीवन को पूर्ण रूप से धाड़िय करने के लिए आवसे एक निम्दम भूमि वो क्या बोलते हैं पारिस्थित की पदचाप पारिस्थित की अस्थाई मित ब्याईता है चिपको अंदोलन का नारा चिपको अंदोलन का नारा क्या था पारिस्थित की अस्थाई मित ब्याईता है एको सिस्टम में उच पोसन अस्तर अम्निवर्स जो होते हैं वह सरवाहरी जो होते हैं यह सबसे उच्चा स्थर परोते हैं उत्पादक्ता का घटता क्रम सबसे ज्यादा उत्पादक्ता होती है मैं इंग्रोग में कई लोगोंने मुझ्से प्रस्द पुछान अब और यह कई बार पूछा गया है उस्षों में हैं या पंद्रह में और यूबी पीसेस में भी दो बार पूछा गया है तो यह क्रम याद कर लिए सबसे आदा मैंग्रोग होता है फिर घास अस्तल फिर जील फिर महासागर लो महासागर पहले नंबर में मार देते हैं सर प्रथम डीप इकॉलोजी सब्द का प्रयोग अर्णीजनेस ने किया था रेडान वाय में नहीं पाई जाती है बाकी और कैसे हैं जो पाई जाती हैं उनका क्रम दिया था आहार सेंखला का सही क्रम डायटम यह पूछा गया है क्रस्टेशियाई और हैरिंग यह याद कर लि दर साता है पिकनो क्लाइन घरत प्रमणता के लिए पिकनो क्लाइन परावैगनी विकरण फोटो केमिकल प्रयाओं को तेज कर देता है इसके कारण जहरीला कुहरा बनता है अल्प दीप्तिकालिक पौदे क्या कौन-कौन से हैं इनको कम समय के लिए प्रकास की जरुबत होत हैं तंबाकू और सोयवीन चायपरी पौदे हैलोफाइट्स है और सई हैलिफोवस एंजाइम क्रियासील तम सर्वत्तम कब होता है एंजाइम जो है क्रियासील सबसे अधीक कब होता है 25-35 देगर सेटीगेट के भारत में अस्थाइबर प्लाइं कितने पे हैं 4000 मीटर पे अ ब्रिदा में औस्तन 5% हुमस पाया जाता है सरवादिक पीट मिर्दा में पाया जाता है हुमस प्राकृतिक आक्सिन इंडोल एसिटिक एसिड यह याद रख लीजेगा यह बहुत इंडोल एसिटिक एसिड क्लोरिफिल निर्माड के लिए अतियावस से क्या है मैगनीसियम यह भी यूबी का पेट क्योस्टन है वासपूर सर्जन के लिए पोटैसियम जल धरन छंता सरवादिक किस में होती है मटिया मिट्टी या क्ले मिट्टी क्ले स्वाइल बोलते हैं इसको चूना प्रधान मिर्दा में उगने वाले पौदे कायल सी कोल्स बोले जाते हैं सौस फंगस का किसी पोधे के साथ सहजीवन जो होता है सिंबियोसिस क्या बोलते हैं उसको माइको राइजा यूट्री कुलेरिया नेपेंथिस डायोनिया ड्रोसेरा कीड भक्ची पोधे हैं इनका नाम याद कर लीजिए कभी कभी पूछता है नैट्रोजन की कमी वाले जो होते रहें आम के विच्छ का अर्थ टना परजीवी क्या है लॉरेंथस micro nutrients कौन कौन से हैं micro और micro nutrients ज़रूर रट लीज़िएगा यह अंतर पूज़ देता है UP में काफी ज्यादा है यह देखी ARO में पूछा गया प्रस्न था silt clay और यह मिट्तियों का क्रम था यह पूछा गया था अभी ARO 17 में पूछा है scavengers, decomposers और fungus यह दिख लीजेगा, scovengers, decomposer, plus fungus, यह decomposer जो होते हैं, यह क्या होते हैं, scovengers मतलब होता है, साब सफाई करने वाला, तो यह सफाई करते हैं, परियावराण की, मृत जीवी खाग स्रिंखला क्या है डेटरिटस सभी चक्रों में सरवाधिक उर्जा क्या हो सकता होती है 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 इको क्लाइन दो पारिस्तगी तंत्रों के मद्य है ट्रांजिशन को क्या बोलते हैं ट्रांजिशन जोन को इको क्लाइन बोलते हैं प्रित्वी की शुद्ध पादक्ता कितनी है, 320 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर इयर, सरवाधिक नेट, प्राइमरी प्रोटेक्टिविटी, पैलेट ट्रॉपिकल रेंस है, रेंफॉरेस्ट है, उसके बाद मार्स लैंड, मैंग्रोवस वगरा है, माॉस साफ्रिलवर जो होता है, between A and B, दोनों को लाव होता है, कमेंसलिजम में एक को लाव होता है, इसको कोई प्रभाव नहीं, यह पॉजिटीव है तीन, मुचेलिजम, कमेंसलिजम और फोटो, आधिसायोग जो होता है, फोटो को आपरेशन बोलते हैं इसको, प्रोटो को आपरेशन स्वरी, प्रोटो को आपरेशन में, दोनों को लाव होता है, इसमें देखिए, पॉजिटीव हैं, यह तीनों करिया हैं, यह नेगेटिव हैं, इसमें दोनों कहानी होती है, एक में परासेटिजम में, एक को लाव होता है, एक कहानी होती है, प्रिडेशन में भी एक को लाव होता है खाने होगी यह negative nitrogen fixation के लिए bacteria कौन-कौन से हैं यह सारे पूछे गए और यह भी तो इसको देख लीजेगा क्लोस्ट्रेडियम है जोटो वेक्टर है राइजोबियम है क्लेफसेला है क्लोरोबियम और रोडोस्पिरिलियम और यह नोस्टू एनाबसेना एनाबसेना यह अक्सर पूछता है एलोबीसिया, एलोबीसीरा, यह चिया है गेली Τ्रीटिया, कोलोथिरियम और रिनूलेरिया पोसन चक्र जो कभी-कभी पत्थरों के अप्छै से प्रभावित होता है यह कार्वन चक्र जो है सीधे संचालित होता है पारिस्थित्की तंक्र के अवयों का चक्रन क्या होता है बाय जियो केमिकल साइकल होता है कोरल रीफ की उतपादक्ता सबसे अधिक होती है ये ध्यान रखिएगा रेगिस्तान की उतपादक्ता सबसे कम छे फंडामेंटल एलिमेंट्स जो है यह है CHO NSP तो S-P-C-H-O-N याद कर लिजेगा ये छेप जो है मूल तक तो है माइक्रो नियूट्रियेंट पहले भी बताया जा चुका है ये नीचले अस्तर से उपर अस्तर पर उर्जा का प्रवा क्रम घटता है Second law of thermodynamics ये कौन सा नियम है? उसमा गत्की का दूसरा नियम है पारिष्थित की अनुकरमल का सरपर्थम अध्यान हर्ट द्वारा किया गया अनुकरमल सक्सेशन जो होता है में सबसे निर्णाय गुंपा किसकी होती है? क्लाइमेट की सबसे कम जब विट्था पॉइनियर समदाय में होता है जो मुख्य होते हैं जो शुरुवात करते हैं जीवन की आग लगने के बाद सरपर्थम सक्सेशन में घास प्रकट होती है नहीं बात है माइक्राइजल एसोशियेशन जो है कवक मूली सहवास कि एक कवक तंत जो होता है फंगल माइक्रीजिम माइसीरियम खनीज वह जल और सोशन में सहायक होता है लाइकन ब्यक्त करते हैं सहवक कारिता है ठीक है नौस्टॉक जो है एनाबेनीसिया ब्लू ग्रीन एलगी आर फाउंड इन साइकस प्रवाल जड़ों में पाया जाते हैं ये तो सिरोज के थैलस और एजोला में धान के खेत में ये सारे जो है एलगी कहा कहा पाया जाते हैं इनका देख लिजेगा साकाहारी सर्वथा की इस्टॉल प्रजाती होते हैं इध्यान रखिये गई इस्टेक्मेंट दे सकता है अधिक्तम प्रकास संस्लेशन डाइटम्स और डानोफलेजी लेट्स द्वारा क्लोस्ट्रोडियम नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है और वाइवीर जो है एनेरोविक नाइट्रोजन फिक्सेशन कौन करता है क्लोस्ट्रोडियम अगला देखेंगे उत्पादक नीचे से उपर की और नाइट्रोजन फिक्सेशन नाइट्रोजन में से अमोनिया नाइट्रोजन से नाइट्रेड जैविक सामेता अस्थापित होती है उत्पादक बोगतायम अभटक के बारा समुद्र के खुल प्रकास संसलेशन में समुद्री पादपों का यह देखे सबसे आधिक होता है सितोस्डवन उसके बाद चरम थंदायवाले प्रावड प्राइस्तिकी तंत्र को जातियों में वीत्ता आधिक होने के कारण तंत्र में इस्थिरता होती है इसका कारण है होमियोस्टेटिक क्रियाविदी इसको बोलते हैं जो इस्थिरता के लिए अब घटक पोसन अस्तर चार के जीव है अब घटक जो है एकदम चौथे अस्तर के जीव है प्रावास आस्थान प्रक्रिया अस्थरी करण तो मित्रों बायस फियर से आगे हम नेक्स वीडियो में देखेंगे और अगर ये कारिक्राम आपको अच्छा लगे तो ऐसे नोट्स हम लोगों के पास जोग्रफी के साइन्स का तो हम डालेंगे ही डालेंगे साइन्स इन्वार्मेंट से आपका एक भी प्रस्न गलत नहीं होगा पाकी जोग्रफी और हिस्ट्री के लिए अगर आप लोग चाहेंगे तो हम उसका भी नोट्स ऐसे टाल सकते हैं तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों स्वस्त रहिए बेस्त रहिए मस्त रहिए